Hello and welcome top defence news की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस टॉपिक में हम बात करेंगे न्यू टैंक के बारे में, जो कि स्वदेशी ज्ञान कौशल से भरा है और हल्की लड़ाकू विमान के तहत आगे बढ़ सकता है। तो आज हम बात करेंगे zorawar tank के ऊंची ऊंचाने वाले क्षेत्र में अपने आप को कितना स्ट्रांग और सुदृढ़ कर सकता है, उस हिसाब से जहां पे DRDO HL उसके साथ साथ भारत का Atmanirbhar Bharat, make in India और made in india की प्रोजेक्ट के तहत आगे बढ़ रहा है। वहीं पर हम बात करेंगे यूक्रेन, यूक्रेन की war delay India tank project के तहत तो कैसे ये आगे बढ़ेगा और आने वाला दिन में शत्रु देश के लिए कितना कारगर हो सकता है। वहीं पर उत्तरी सीमा पर चाइना और पाकिस्तान के लिए भारत का आगे क्या गेम प्लानिंग रहेगा, वहां पर भारतीय सेना ने एक्सरसाइज करना शुरू कर चुका है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इस सारे टॉपिक के ऊपर, तो देर ना करके वीडियो को शुरू करते हैं। रूस और यूक्रेन के बीच जारी युद्ध के कारण zorawar light tank बनाने की भारत के महत्वाकांक्षी परियोजना की देश हो रही है। यदि मैं बात करूं इस, क्योंकि युद्ध जो अब अपने उन्नीसवीं महीना में रक्षा घटकों के लिए आपूर्ति श्रृंखला को अवरुद्ध कर दिया है। वहीं पर सूत्रों ने यह कहा है कि देश कुछ विदेशी देश द्वारा टैंक के निर्माण के लिए आवश्यकता महत्वपूर्ण घटकों की आपूर्ति करने के लिए यहाँ पर असमर्थता की कारण है। बट यदि मैं बात करूँ इस प्रोजेक्ट के बाद zorawar के लिए विदेशी और स्वदेशी आपूर्ति वाले इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिक घटक और इंजन महत्वपूर्ण है। चीन, यदि मैं बात करूं यहाँ पर चीन के साथ उत्तरी सीमा पर लगातार खतरे के बीच zorawar tank बनाने पर जोर दिया गया है। सूत्रों ने यह कहा है कि इस क्षेत्र में विशिष्ट परिचालन और आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हल्के टैंक की आवश्यकता है। स्वदेशी zorawar tank के उच्च ऊंचाई वाले क्षेत्र सीमांत भूमि और द्वीप क्षेत्र में संचालित करने के लिए डिजाइन किया जाएगा। एक सूत्र ने यह कहा कि उच्च शक्ति से वजन और के साथ साथ अनुपात और पर्याप्त मारक क्षमता, सुरक्षा, निगरानी और संचार क्षमताओं वाले एक हल्की और फुर्तीला मंच भारतीय सेना के लिए विभिन्न और इलाके में औपचारिक और इंजन क्षमताशील आवेदन के लिए ये टैंक बहुत ही जरूरी है। इस दिन की यदि हम बात करेंगे बहुमुखी प्रतिभा प्रदान करने के लिए आवश्यकता है। zorawar tank की वजन लगभग 25 टन होने की उम्मीद है। सेना और एमबीटी अर्जुन टैंक वजन 60 टन है। टी नाइनटीन टैंक के वजन करीब 48 टन और टी सेवनटीन का वजन करीब 45 टन है। तो फ्रेंड्स, इससे यह पता लगता है कि भारत आगे जाकर अपने आप को कितना सुदृढ़ कर रहा है। जितने भी मैंने टैंक बताया, जहां पे अर्जुन है, उसके साथ साथ आप टी नाइनटीन टैंक की बात कर सकते हैं, उसके साथ साथ टी सेवनटीन की बात भी हम कर सकते हैं। तो ये जितने भी टैंक सभी भारतीय आर्मी यानी कि भारतीय स्थल सेना में अवेलेबल है, वो अपने आप में काफ़ी हद तक मायने रखते हैं फ्रेंड्स। तो इस हिसाब से चीज़ों को हम आगे लेकर जा रहे हैं, जहां पर Atmanirbhar Bharat स्वदेशी ज्ञान कौशल भरा आगे अपडेट हो रहा है। तो आज हम और एक चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे टी सेवनटीन टैंक की कैपेसिटी और बेनिफिट के बारे में, और ये शत्रु देश के लिए कितना भारी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, देर ना करके इस अपडेट के आगे बढ़ते हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ पर जो टी सेवेंटी है, what is capacity, seventeen C C petrol tank. इसमें कैपेसिटी यदि फ्यूल की बात करेंगे 9.5 लीटर है। The capacity of lubricated oil 0.9 litre है। और इसका यदि हम लेंथ की बात करेंगे उन्नीस सौ थर्टी एम एम है। तो इस हिसाब से कहीं ना कहीं ये अपने आप को अपडेट कराता है। और भी कुछ अपडेट है जो कि टी सेवेंटी टैंक को खासियत को आगे बढ़ाता है। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में आगे बढ़ने से पहले यदि आप एक भारतीय हो और भारतीय इंडियन आर्मी को पसंद करते हो, इंडियन आर्म फोर्स को पसंद करते हो, ज़रूर आप हमारे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं टी सेवेंटी टैंक की कैपेसिटी और बेनिफिट के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये जो इमेज आप देख रहे हैं ये वही टी सेवेंटी टैंक है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो इससे पहले और एक अपडेट आ रहा है टी सेवेंटी टैंक के बारे में, जो अपडेट मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगा। टी सेवेंटी विकीमीडिया के हिसाब से ये अपने आप में प्रचंड है। इसका टाइप के बारे में हम बात करेंगे, लेंथ के बारे में बात करेंगे और इसका कैपेबिलिटी क्या है, आगे जाकर कैसे शत्रु देश के लिए भारी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, इसमें वेरिएट है, कम्बैक्ट हिस्ट्री अवेलेबल है, डिक्लाइन लाइट टैंक्स अवेलेबल है, प्रोडक्ट एंड हिस्ट्री भी अवेलेबल है। तो यदि आप नॉर्मली हम बताएंगे, टी सेवेंटी एक light tank है जो कि इंडियन आर्मी के लिए खासियत खास करके यूज किया जा रहा है। वर्ल्ड वार टू के समय इसको रिप्लेसिंग बहुत किया गया था टी सिक्सटी साउथ टैंक, उसके बाद इसको रिकमेंड किया गया था टी फिफ्टी लाइट इंफ्रा टैंक के तहत। तो इसी हिसाब से ये आगे आ रहा है, यानी कि वर्ल्ड वार टू से भारतीय सेना में शामिल है। टाइप की यदि हम बात करेंगे, ये light tank है, प्लेस ऑफ ऑरिजिन इसका सोवियत यूनियन है, 1942 1948 इसका सर्विस हिस्ट्री है। वार इसका यदि बात करेंगे, वर्ल्ड वार टू में इसको इस्तेमाल किया गया था। मैन्युफैक्चरर फैक्ट्री 37 कीबो जे बी और फैक्ट्री 38 है। इसका बिल्ट 8226 है, मास 9.2 टन है, लेंथ 4.29 एम एम लीटर है, वाइट इसका 2.32 मीटर है, हाइट इसका 2.04 एम एम यानी 6 फीट 8 इंच है, क्रू इसका 2 है। आर्मर के हिसाब से यदि आप देख बात करेंगे, मेन में 45 M M twenty के मोड 1932 टू 34 टैंक्स अवेलेबल है, सेकेंडरी में 7.62 एम एम डी टी कोलेक्स को लेकर। इंजन इसका two N two G H J two zero two seventy divided seventy H P available है। पावर विंड इसका फिफ्टीन एच पी टर्न्स है। सस्पेंस इसका टोरियर बार है। फुल कैपेसिटी 440 लीटर से 120 यूएस गेल है। ऑपरेशन इसका 360 किलोमीटर से 220 मीटर है। मैक्सिमम 45 किलोमीटर से 28 एम पी एच है इसका स्पीड। तो ये कुछ एक स्पेसिफिकेशंस था जो मैं आप लोगों के साथ शेयर किया फ्रेंड्स। आगे आने वाला दिन में ऐसे ही न्यू तमाम Defence News के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तब तक के लिए keep watching top defence news.